तीन सिलेंडर के साथ मारुति Suzuki Brezza इंडिया में लॉन्च होने वाली है। जैसे कि Suzuki कंपनी ने अपनी स्विफ्ट को लॉन्च कर दिया है 2024 में तीन सिलेंडर इंजन के साथ, तो सेम वैसे ही आपको जो Brezza है ये भी आपको तीन सिलेंडर के साथ मिल जाएगी। और Brezza का जो फेसलिफ्ट वेरिएंट है वो लॉन्च होने वाला है और नए वाले जो वेरिएंट आएंगे फेसलिफ्ट के Brezza के, उसमें आपको थ्री सिलेंडर इंजन देखने को मिल जाएगा। अगर आप लोग Brezza परचेज़ करने का प्लान कर रहे हो तो यार मेरी मानो अभी परचेज़ कर लो, क्योंकि भाई जो इंजन आएगा ना थ्री सिलेंडर, उसमें आपको वाइब्रेशंस, हीटिंग प्रॉब्लम और भाई आपको परफॉर्मेंस में गिरावट मिलेगी। तो अगर बजट अभी आपका अलाउ कर रहा हो तो आप जाकर अभी उठा लो, वरना यार कभी भी इस गाड़ी का फेसलिफ्ट वेरिएंट लॉन्च हो जाएगा और तीन सिलेंडर इंजन आ जाएगा। तो बात करते हैं गाड़ी के इंजन के बारे में। तो गाड़ी में जो है अब आपको मिलेगा चौदह सौ बासठ सीसी का थ्री सिलेंडर इंजन और ये गाड़ी आपको हाइब्रिड ही मिलेगी, लेकिन गाड़ी की जो पावर आउटपुट है ना उसमें आपको गिरावट मिल जाएगी। Brezza जो है लगभग आपको अब देगी छियानबे एच पी का पावर और टॉर्क आपको मिलेगा लगभग 128 130 एन एम के आसपास तक का। और ये गाड़ी जो है ना भाई माइलेज आपको देगी 22 का और स्पीड आपको देगी 160 165 के आसपास तक का। तो इंजन में गिरावट होने वाली है डेफिनेटली। एग्जाम्पल आपने देख रखा है स्विफ्ट में। अब जो है बात करते हैं गाड़ी के लुक को लेकर क्या चेंजेस किए जाएंगे। तो इस गाड़ी में आपको बिल्कुल ही नया एलईडी का हेडलैम्प मिल जाएगा, साथ ही आपको गाड़ी में एलईडी के डीआरएल मिल जाएंगे जो कि यार काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगने वाला है। और ये लाइट्स और डीआरएल्स आपको न्यू शेप के मिलेंगे, ओल्ड वाले बिल्कुल नहीं। बाकी जो है गाड़ी में आपको नई ग्रिल मिल जाएगी, Suzuki का आपको मिड में लोगो मिल जाएगा थ्री में मैट फिनिश में। बाकी जो है यार इसमें आपको मिल जाएगा सनरूफ वगैरह भी, जो कि आपको पता है वो तो मिलेगा ही। अगर भाई बैक प्रोफाइल पे आए तो गाड़ी में आपको बिल्कुल ही नया टेल गेट मिलेगा, जिस पे कि आपको बिल्कुल ही नई एलईडी की टेल लाइट मिल जाएगी। गाड़ी में आपको rear defogger, rear washer wiper भी कंपनी प्रोवाइड कराने वाली है। बाकी जो है भाई गाड़ी में आपको रियर व्यू कैमरा वगैरह, तो भाई ये सारी चीज़ें वेरिएंट के हिसाब से कंपनी आपको प्रोवाइड करा देती है। गाड़ी की जो भाई ओ है वहाँ पे आपको इंटीग्रेटेड डी आर एल्स मिल जाएंगे। और भाई जो Brezza का भाई टॉप मॉडल होगा उसमें आपको फॉग लैंप भी मिलेगा, साथ ही वहाँ पर भी आपको ऊपर के साइड डी आर एल मिल जाएंगे। अगर बात करें डायमेंशंस की तो इस गाड़ी में आपको ओवरऑल लेंथ मिल जाएगी तीन हज़ार नौ सौ पंचानबे एम एम की भाई, चौड़ाई आपको मिल जाएगी सत्रह सौ नब्बे एम एम की, हाइट आपको मिल जाएगी सोलह सौ पचासी से लेके सोलह सौ नब्बे एम एम के आसपास तक की।
और इसका जो भाई वज़न होगा वो घट जाएगा। वज़न आपको मिलेगा लगभग 1100 केजी के आसपास तक का। बाकी यार भाई सीटिंग कैपेसिटी आपको वही पाँच लोग की मिलेगी। डोर्स आपको मिल जाएंगे पाँच और इसमें आपको मिलेगा फ्यूल टैंक 50 लीटर का, जो कि दो लीटर बढ़ जाएगा राउंड फिगर में। और इसका जो है भाई बूट स्पेस वो आपको मिलेगा लगभग 330 लीटर के आसपास तक का, क्योंकि भाई गाड़ी की जो हाइट है वो बढ़ रही है तो भाई जो बूट स्पेस है वो भी बढ़ेगा, थोड़ा बहुत तो चेंज आएगा। आगे जो भाई आपको मिल जाएगी वेंटिलेटेड डिस्क, पीछे आपको मिल जाएगी सॉलिड डिस्क। जी हाँ, पीछे भी अब आपको डिस्क ब्रेक मिल जाएगा। और जो है Brezza में आपको A B S, E B D, hill assist, traction control, cruise control मिल जाएगा भाई। एडास नहीं आने वाला है, वो महिंद्रा अच्छा देता है, Suzuki से वो आप एक्सपेक्टेशन मत लगाना। टायर आपको मिलेगा दो सौ पंद्रह साठ आर सोलह का। तो भाई इसका जो एम आई डी है, जो क्लस्टर है, जो स्टेयरिंग है, वो भी आपको बिल्कुल ही न्यू मिलेगा, जो कि बहुत ही ज़्यादा अपडेट हो जाएगा। बाकी जो है भाई इसमें आपको पीछे भी एसी के वेंट वगैरह मिल जाएंगे, आपको भाई वायरलेस चार्जर मिल जाएगा। बाकी जो है भाई आपको 12 वोल्ट का मिल जाएगा सॉकेट, जिसमें अपना आप इन्वर्टर वगैरह कनेक्ट कर पाओगे। जो भाई इंटीरियर है वो आपको ऑल ब्लैक में भी मिलेगा, वो आपको भाई डुअल टोन मिल जाएगा, साथ ही भाई आपको वाइट में भी मिल जाएगा इन्वर्टर, मतलब भाई आपको वाइट में भी मिल जाएगा इंटीरियर। और इसका जो प्राइस होगा ना भाई Brezza का, वो लगभग बढ़ेगा तीस हज़ार रुपये के आसपास तक का। Brezza अभी आपको मिल जाती है बेस मॉडल आठ लाख चौंतीस हज़ार से शोरूम भाई ये गाड़ी स्टार्टिंग देने को मिल जाती है। तो भाई इसी में आप लोग मान के चलो तीस हज़ार रुपये एक्स्ट्रा बढ़ जाएगा। और ये गाड़ी जो भाई आपको लगभग चार महीने के बीच में मिल सकती है, तो आप लोग चाहो तो Brezza का वेट कर लेना। बाकी यार भाई जो वीडियो है लाइक कर दो, मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, बाय।